लीब के बाद सीरियल गुम है किसी की प्यार में की कहानी पूरी तरह से उलज़ती चली जा रही है विराट का परिवार जान चुका है कि सई जिन्दा है सवी के बारे में जानकर परिवार के लोग हैरत में पड़ गए है सीरिल गुम है किसी के प्यान में आपने देखा कि विराट घर आने के बाद परिवार को सही के बारे में बताता है सही का नाम सुनते ही अश्वीनी और भवानी का पारत चड़ जाता है दूसरी तरफ विनाइक के जाते ही सवी बिमार पढ़ जाती है सही भी विराट के जाने का मातम मनाती है इस भी सीरियल गुम है किसी के प्यान में की कहानी में एक बड़ा भूचाल आने वाला है टीवी के गल्यारे से आरे खबरों की माने तो सीरियल गुम है किसी के प्यान में की कहानी में विनायक के साथ एक बड़ा हाथसा हो जाता है सीरियल की कहानी में आप देखेंगे कि भवानी गुस्से में सवी के फोन नंबर को डिलिट करने की कोशिस करती है विनायक भवानी को फोन नंबर डिलिट करने से मना करता है इसी बीच विनायक सीडियो से घिर जाता है विराट विनायक को लेकर हॉस्पिटल दोड़ता है बॉक्टर विराट को बताते हैं कि उसका इलाज सही से ही करवाना चाहिए इस एंटर्टेंडमेंट सीरियल में विराट अपने अतीत को भुलाने के लिए खूब सराब पिएगा सराब के नशे में विराट पाखी के पास पहुँचेगा विराट दावा करेगा कि उसके और सही के अलग होने की वज़ा पाखी है विराट की करवी बाते सुनकर पाखी का दिल तूट जाएगा विराट नशे की हालक में पाखी को खूब जलिल करेगा दूसरी तरफ जकता बिमार सवी को घुमाने ले जाता है जकता वो सवी को साथ देकर सही भड़क जाती है सही विराट को खुद से दूर करने के लिए उसकी दीवी अंगूटी बेचने पहुच जाती है इस गरन विराट और पाखी भी शॉपिंग करने जाते हैं सही को जोलरी की दुकान में देखकर विराट दिखावा करता है विराट पाखी को महंगा हार गिफ्ट करता है